नमस्ते, मैं Nisha Thakur NPTEL IIT Bombay से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम SPOC login features Swayam portal पर कैसे करना है, इसकी जानकारी हम आज यहाँ पर देखेंगे। इसके लिए आपको online courses dot N P T L dot A C dot in इस यू आर एल का उपयोग करना है। इसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर एक साइन इन बटन दिया हुआ है, इस साइन इन बटन पर आपको क्लिक करना है। साइन इन बटन पर क्लिक करने के बाद गूगल ऑप्शन चूज़ करना है और गूगल ऑप्शन चूज़ करने के बाद आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालना है। लॉगिन आईडी पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पर SPOC एडमिन यह टैब दिखेगा। इस टैब पर आपको क्लिक करना है। SPOC एडमिन टैब पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक डैशबोर्ड खुलेगा। इस डैशबोर्ड में सारे डिटेल्स उपलब्ध होंगे। इस डैशबोर्ड के द्वारा आप एनरोलमेंट काउंट देख सकते हैं, कैंडिडेट्स के, स्टूडेंट्स के, फैकल्टी के एनरोलमेंट डिटेल्स आप इस पोर्टल से देख सकते हैं। इसके अलावा इसी पोर्टल से आप मेंटर एडिशन भी कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कोर्स आईडी दिया हुआ है, कोर्स के नाम यहाँ दिए हुए हैं। यहाँ पर स्टूडेंट और फैकल्टी का कॉलम दिया हुआ है जिसमें कितने कोर्स में कैंडिडेट स्टूडेंट्स ने एनरोलमेंट किया है वहाँ आप देख सकते हो। कितने फैकल्टीज़ ने यहाँ पर एनरोलमेंट किया है यह भी आप यहाँ से देख सकते हो। इसके अलावा ये सारी इंफॉर्मेशन आप एक एक्सेल शीट में डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ राइट साइड में आप देख सकते हो एक टैब दिया हुआ है डाउनलोड सीएसवी डंप, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप यहाँ देख सकते हो टेक्स्ट फॉर्मेट में एक शीट दिख रही है। इस पर आपको कंट्रोल एस कर कर फाइल को यहाँ पे डॉट सी एस वी नाम देना है और इसको सेव करना है। जैसे ही आप इसको डॉट सी एस वी शीट में सेव करते हैं, ये फाइल एक शीट यहाँ पर तैयार हो जाती है। इसके द्वारा आप एनरोलमेंट और असाइनमेंट स्कोर्स कैंडिडेट्स के देख सकते हैं। एनरोलमेंट करते वक्त हमें यह ध्यान रखना है, एनरोलमेंट में फैकल्टी अगर एनरोलमेंट कर रहे हों तो उनको प्रोफेशन में फैकल्टी यह ऑप्शन चूज़ करना है। इसी के अलावा ड्रॉप डाउन में से लोकल चैप्टर येस करते हुए ड्रॉप डाउन में local chapter yes option select करना है, स्टेट सिलेक्ट करना है और अपने कॉलेज का नाम यहाँ पे प्रॉपरली सिलेक्ट करना है। डिपार्टमेंट और एरिया उनको यहाँ से प्रॉपरली सिलेक्ट करना है। तभी उन फैकल्टी के डिटेल्स फैकल्टी कॉलम में हमको नज़र आएंगे। अभी कोई फैकल्टी को आपको अगर मेंटर बनाना हो तो उसके लिए एनरोलमेंट करना ज़रूरी है। उसी के बाद फैकल्टी के नाम यहाँ पर डिस्प्ले हो जाते हैं। फैकल्टी को मेंटर असाइन करते वक्त आपको उस फैकल्टी के नंबर पर क्लिक करना है। नंबर पे क्लिक करते ही उस फैकल्टी की सारी जानकारी हमें यहाँ दिख जाती है, उनका ईमेल आईडी, नाम, डिपार्टमेंट और या उसी के आगे हमको एक मेंटर टैब दिखाई देता है। उस मेंटर टैब पर आपको चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और सेव ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है। ये प्रोसेस है कोई फैकल्टीज़ को हमको अगर मेंटर असाइन करना हो तो मेंटर टैब पे चेक बॉक्स पे क्लिक कर कर सेव बटन पर प्रेस करना है। यह सिंपल स्टेप्स है फैकल्टी को मेंटर असाइन करने की। यहाँ पर जब आप फैकल्टी को मेंटर असाइन करते हैं उसके बाद आपको आपके स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करना होता है। पोर्टल, कोर्स पोर्टल पर उनको लॉगिन करते हुए कोर्स पोर्टल के मेंटर टैब से मेंटर टैब को सिलेक्ट करते हुए अपने फैकल्टी को यहाँ से उनको चूज़ करना है। मेंटर टैब पे क्लिक करते ही इस कोर्स के लिए जो भी मेंटर असाइन किए होंगे उन मेंटर के यहाँ पे डिटेल्स दिख जाएंगे। मेंटीज को उन फैकल्टी को यहाँ से सेट मेंटर करना है। स्टूडेंट्स जब फैकल्टी सिलेक्ट करते हैं मेंटर असाइन के बाद उस फैकल्टी को मेंटी के यहाँ डिटेल्स दिख जाते हैं। मेंटर फैकल्टी उनके अंडर जितने स्टूडेंट्स ने एनरोल किया होगा, जितने स्टूडेंट्स ने उनको मेंटी, मेंटर सिलेक्ट किया होगा, उन सारे बच्चों के डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हो। उनके असाइनमेंट स्कोर्स भी आप यहाँ से देख सकते हो। इस पोर्टल द्वारा SPOC enrolment details download कर सकते हैं। इस पोर्टल द्वारा SPOC assignment score देख सकते हैं और मेंटर असाइन कर सकते हैं। इस पोर्टल को हम स्वयं SPOC login portal कहते हैं, जिसके द्वारा ये थ्री एक्टिविटी आप यहाँ से देख सकते हो और सारे डिटेल्स यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। धन्यवाद।